शिवलिंग से निकली रोशनी मनन की ओर आ रही थी। जैसे ही रोशनी मनन के शरीर पर टकराएगी, वो अपने असली रूप यानी मेरे रुद्र के रूप में आ जाएगा। इस महानागिन का महानाग, बस कुछ पल और।
गौरी, आखिर ये कर क्या रही हो तुम?
और रोशनी जाकर मनन के शरीर पर टकराती है और मनन जमीन पर गिरता है। गौरी ये देख खुश होती है, मगर मनन अपने नाग रूप में नहीं आता। ये कैसे हुआ? मनन नाग रूप में क्यों नहीं आया? लेकिन मनन के शरीर से निकलकर वो रोशनी पीछे छिपे अभय के ऊपर गिरती है और पूरा खंडर हिलने लग जाता है और अभय पीछे से निकल कर आता है तो गौरी उसे देखकर चौंक जाती है। अभय का आधा शरीर नाग का था। ये कैसे हुआ? <laughs> गौरी, यही खेल है नियति का। तू जीत कर भी हार गई। ये रहा तेरा रुद्र।
गौरी, मैं तुम्हारा रुद्र। मैंने अभय के रूप में फिर से जन्म लिया था और अब समय आ गया है हमारे एक होने का।
मनन कुछ भी समझ नहीं पा रहा था।
छोटे मालिक, ये क्या हो गया है आपके साथ?
मगर अभय मनन को छिटक कर दूर हटा देता है। अभय गौरी के पास जाता है और जैसे ही उसे छूता है, गौरी भी महानागिन के रूप में आ जाती है और अभय गौरी को गले लगाता है। गौरी ये सब देखकर हैरान थी। मनन अभय और गौरी को एक साथ देख उदास होकर वहाँ से उठकर जाने लगता है।
मेरा प्यार हासिल हो, ये सच्चा इश्क नहीं है। तुम्हारी खुशी में ही मेरी खुशी है गौरी, तुम दोनों हमेशा खुश रहो।
गौरी अभय के सीने से लगकर मनन को जाते हुए देख रही थी।
बहुत इंतजार कराया था ना मैंने तुम्हें गौरी, मुझे माफ कर दो, पर मैं तुम्हारा रुद्र लौट आया हूँ।
हाँ रुद्र, तुम लौट आए, मेरा रुद्र लौट आया है। मेरा जन्मों का प्यार आखिर आज मुझे मिल ही गया। गौरी अभय को पाकर खुश तो थी, मगर मनन को जाता देख उसे ऐसा लग रहा था जैसे उसके दिल का एक हिस्सा टूट कर जा रहा है। अभय, मगर मुझे तुम्हारे करीब आने पर भी कुछ महसूस क्यों नहीं हो रहा? मेरा दिल एकदम सामान्य कैसे है? ये उस तरह क्यों नहीं धड़क रहा है जैसे मनन के स्पर्श से धड़कता था?
ये तुम क्या कह रही हो गौरी, मैं समझा नहीं।
पर मैं समझ गई नियति जो मुझे कहना चाह रही थी। गौरी अभय को धकेल कर बाहर भागती है और मनन को आवाज लगाती है, मगर मनन नहीं रुकता। तेरी खुशी में है खुशी, तेरे गम से है गम, तेरे नाम से शुरू तेरे नाम पे खत्म। और मनन गौरी का गाना सुनकर पलटता है और उसकी फैली बाहों को देखता है। मनन दौड़कर गौरी के पास जा रहा था कि तभी दूसरी ओर से अभय भी उसे आवाज लगाता हुआ आता है। अभय को देख मनन रुक जाता है। अभय गौरी का हाथ थाम लेता है और गौरी मनन का। मत जाओ मनन।
तुम्हारी मंजिल तुम्हारे पीछे खड़ी है गौरी, मैं तो बस एक कहानी में एक मोड़ था, मुझे भूल जाओ।
गौरी और मनन रोने लगते हैं।
उस खतरनाक नागिन को हराने के लिए मुझे वो भभूत फिर से चाहिए होगी, और वो कहाँ रखी है ये सिर्फ केशव बता सकता है। इससे पहले कोई अनहोनी हो, मैं जाकर भभूत लेकर आता हूँ।
आज तो उस नागिन का खेल हमेशा के लिए खत्म कर दूँगा।
उधर बिस्तर पर पड़े केशव को अचानक ही कमरे में हलचल सुनाई देती है। वो घबराकर इधर उधर होने की कोशिश करता है कि तभी अपनी छाती पर एक बड़ा नाग बैठा पाता है। केशव कोई भी हलचल कर पाता कि तभी नाग उसके माथे पर डस लेता है। पलक झपकते ही केशव का पूरा शरीर नीला पड़ जाता है और उसकी मौत हो जाती है और नाग रौनक में बदल जाता है।
तुम्हारा एक दुश्मन खत्म हो गया गौरी, बहुत सहा है तुमने, बस आज इस दर्द का अंत होगा।
स्वीटी कमरे में आती है और अपने बाप की लाश देख बहुत रोती है। हर बुराई का अंत तो एक न एक दिन होना ही था। स्वीटी अपने बाप की करतूत नहीं जानती थी, मगर कहीं न कहीं आपके किए गए पापों का फल आपकी अगली पीढ़ी को भुगतना पड़ता है। तभी दशरथ भी वहाँ आता है और केशव को मरा हुआ देख वहाँ से भाग जाता है।
ये कहर है, नागिन का भयंकर कहर है। अब वो मुझे भी नहीं छोड़ेगी, वो मुझ तक पहुँचे उससे पहले मुझे उसे कैद करना पड़ेगा।
दशरथ अपने घर की ओर दौड़ता है और फिर पेटी में हाथ डालकर बीन निकालने लगता है, मगर वहाँ कोई बीन नहीं था।
कहाँ गया, कहाँ पर गया? यही तो था। क्या हुआ, कहीं इसे तो नहीं ढूंढ रहे हो? हम्म? <laughs>
<laughs> रौनक, मैं चाहे कोई भी हूँ, मगर पापियों का सर्वनाश होगा, आज सर्वनाश होगा। तभी पीछे खड़े रौनक और कसक जोर से हँसते हैं। दशरथ जैसे ही पलट कर देखता है, पीछे दो नाग और नागिन खड़ा देख वो घबरा जाता है। बीन रौनक के हाथ में थी।
तुम लोग कौन हो? <laughs> तुम्हारी मौत।
कसक और रौनक दशरथ को अपनी पूंछ में जकड़ लेते हैं।
नहीं, छोड़ दो मुझे, नहीं, मुझे जाने दो गौरी।
कैसे जाने दूं मनन, तुम मेरा प्यार हो, कैसे जाने दूं? ये मैं किस चक्रव्यूह में फंस गई हूँ?
अगर मनन प्यार है तो फिर मैं कौन हूँ गौरी? इतने सालों की तपस्या के बाद आज तुम्हारा रुद्र तुम्हारे सामने खड़ा है, तो फिर कैसे सवाल तुम्हारे उलझन बन रहे हैं? अगर ये प्यार है तो रुद्र कौन है?
रुद्र मेरा अतीत है अभय, मेरा अतीत, और मनन मेरा वर्तमान है। जानती हूँ मैं रुद्र को बहुत चाहती हूँ और आज सच में मेरा रुद्र मेरे सामने खड़ा है। मैं खुश हूँ, मगर ये खुशी प्यार नहीं है अभय।
पर गौरी, मैं भी तुमसे प्यार करने लगा हूँ, बहुत प्यार। तो दिक्कत क्या है? जब नियति हमें मिला रही है तो फिर क्या दिक्कत है?
अभय मेरी बात सुनो, नियति ने ही मुझे इशारा किया है कि मुझे मेरे बीते कल के प्यार में से और मेरे आज में से किसे चुनना चाहिए।
गौरी, ये सही नहीं है।
मनन, मैं अभय के साथ रहकर भी खुश नहीं रह सकूंगी। अभय बचपन से मेरी आंखों के सामने था, तब भी मुझे कुछ महसूस नहीं हुआ कि यही मेरा रुद्र है, जबकि तुम रुद्र ना होकर भी मेरे दिल को धड़काते थे, यानी कि मेरा सच्चा प्यार तुम हो। तुम ही थे मेरे असली शक्ति। जो बीत गया मैं उसे सीने से लगाकर अंधी हो गई थी, मगर तुमने फिर से मुझे अपने प्यार की आंखें दी और तुम नाग हो या ना हो, मुझे इसी मनन से प्यार है।
गौरी, ऐसा मत करो।
हमारा इस जन्म में कोई मिलन नहीं लिखा रुद्र, अगर तुम और मैं सच में एक होने होंगे तो हम फिर से कहीं जन्म लेंगे, फिर से एक दूसरे के बनकर। मगर अभी मैं ये जन्म मनन के साथ जीना चाहती हूँ। गौरी अभय का हाथ छुड़ाकर मनन के सीने से लगती है और उसका महानागिन का शरीर फिर से सामान्य मानव वाला बन जाता है। मनन गौरी रोते हुए एक दूसरे से लिपट जाते हैं।
मुझे लगा था मैंने तुम्हें खो दिया है गौरी, और इसे ही मैं अपनी नियति मान बैठा था।
तभी घोर बिजली कड़कती है और तभी नियति की पुकार आती है। गौरी, यही तुम्हारी मंजिल थी। जिस तलाश में तुम निकली थी वो मंजिल ही तुम्हारी तलाश का अंत नहीं थी, मगर तुमने मनन को चुनकर अपनी पूरी नियति बदल दी, इसलिए तुम मनन के साथ एक जीवन जीने योग्य हो गई हो। गौरी बड़ी खुश होती है। तभी वहाँ कसक और रौनक आ जाते हैं और पूंछ में लिपटे हुए दशरथ को भी लेकर आते हैं। गौरी उसे देखते ही क्रोधित हो उठती है।
बाबा,
दशरथ अभय को नाग बना देख हैरान था।
ये क्या हुआ तुझे मेरे बेटे? ये आपके बुरे कर्मों का फल है पापा।
यशोदा, सुमेधा और जानकी भी आ जाते हैं और सारा मंजर अपनी आंखों से देखते हैं। नागिन, छोड़ दे मेरे बेटे को। ममता के पर्दे में कब तक अपने बेटे के बुरे कर्मों को छिपाओगी तुम? और गौरी अपनी आंखों से रोशनी निकालकर वहाँ सबके सामने खंडर की वो पुरानी घटना चलाकर सबको दिखाती है, जिसमें दशरथ और केशव रुद्र का कत्ल कर रहे थे।
मुझे माफ कर दो नागिन, हम लालच में आ गए थे कि नाग के पास नागमणि तो होगी ही, तो उसे हासिल करने के लालच में वो नाग मारा गया। मुझे माफ कर दो।
गौरी दशरथ को ठोकर मार देती है। दशरथ, तूने मुझे कहा था कि नागिन हमारे परिवार के लिए खतरा है, मगर तूने जो इस बेचारी के साथ किया है, तू खुद तो मानवता के लिए खतरा है। दशरथ, तू है कि तू मेरा बेटा है। दशरथ बहुत शर्मिंदा हो गया था। सब लोग उसे घेर कर खड़े थे और हेय दृष्टि से देख रहे थे।
गौरी, क्या करना है इसके साथ, बताओ मुझे।
गौरी अभय की ओर देखती है कि अचानक ही अभय नजर झुका लेता है। माना कि इसने मेरे पति का कत्ल किया, मगर अपने बदले के लिए अभय के पिता को मारना बदला नहीं है। अपने परिवार के सामने दशरथ अब कभी सर नहीं उठा सकता। यही मेरा बदला है। जा दशरथ, अब पूरी जिंदगी अपने इस परिवार के लिए तरस। दशरथ वहीं जमीन पर बिलख बिलख कर रोने लगता है और सब लोग उससे मुंह फेर कर जाने लगते हैं।
गौरी, मनन, तुम दोनों ने मुझे बताया कि आखिर प्यार क्या है, और तुम दोनों को देखकर मैं बहुत खुश हूँ।
सब लोग खंडर में जाते हैं और शिवलिंग के आगे हाथ जोड़ते हैं।
अब है तुम रुद्र का पुनर्जन्म तो हो, मगर हर शरीर के अंत के बाद आत्मा का मुक्त होना जरूरी है, इसीलिए अब रुद्र तुम्हारे शरीर से मुक्त होता है।
अभय गौरी की ओर देखकर उसे अलविदा करता है और अभय से रुद्र की आत्मा निकलकर चली जाती है और अभय नाग से सामान्य रूप में आ जाता है। सब लोग मिलकर उसी शिवलिंग के फेरे कराकर मनन और गौरी को भी एक कर देते हैं। सब खुश थे, फूलों की बारिश हो रही थी।
तो कसक अब हमारे भी जाने की बारी आ गई है।
कसक रौनक का हाथ थाम कर खंडर के द्वार में प्रवेश कर अपनी दुनिया में लौट जाते हैं। गौरी और मनन एक दूसरे के साथ खड़े होते हैं और गुनगुनाने लगते हैं। मेरे प्यार की उम्र हो इतनी सनम, तेरे नाम से शुरू तेरे नाम पे खत्म।
दोस्तों, यहाँ हुआ महा नागिन का अंत और अब जल्द ही हम लौटेंगे नई नागिन सीरीज के साथ। अगर आपके पास भी कोई आइडिया है तो कमेंट बॉक्स में आकर हमें जरूर बताइए। आपकी राय सबसे ऊपर है क्योंकि आप सब हमारी फैमिली हैं। So keep watching Anim Stories. Thanks for watching.